आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को Class 12 भूगोल के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट 35 क्वेश्चंस बताने वाला हूं, जो कल के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग वीडियो पर कंप्लीट बने रहिएगा। देखिए, मैंने आप लोगों के हर एक कमेंट्स को देखा, आप लोगों ने इतना कमेंट्स किया तो मैंने सोचा कि चलो भाई एक वीडियो तो बना दिया जाए। तो यहाँ पर मैं एक वीडियो आप लोगों को दे रहा हूँ और हो सके सुबह मैं आप लोगों को दो या तीन वीडियो दे दूंगा, आप लोग थोड़ा सा रिविजन कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके हम लोग हर एक क्वेश्चन को देखते हैं। तो हमारे पास जो सबसे पहला क्वेश्चन है क्या है कि भारत में जनगणना किस वर्ष आरंभ हुआ। तो देखिए, अगर हम लोग स्वतंत्र भारत का बात करें तो स्वतंत्र भारत में जो सबसे पहली बार जो जनगणना हुई थी कब हुई थी, तो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, ठीक है। और ऐसे हर दस साल बाद दस साल बाद भारत में जनगणना होता है। इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ही सिंपल और ईजी तरीके से बता रहा हूँ। और टेंशन मत लीजिए, कल मैं आप लोगों को जरूर से जरूर वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा एकदम। कल ही आप लोगों का एग्जाम है, लेकिन एग्जाम से पहले बहुत कुछ मैं आप लोगों को कल करा दूंगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या कि मिश्रित कृषि से आप क्या समझते हैं। तो मिश्रित कृषि माने क्या हो गया कि मिलावटी वाला, यानी कि उसमें कुछ और चीज मिला हुआ रहेगा। तो देखिए क्या है कि जब फसलों के उत्पादन के साथ साथ पशुपालन भी किया जाता है, मतलब यहाँ पर हम लोग फसल का तो उत्पादन करेंगे, लेकिन अगर उसके साथ साथ अगर हम लोग पशु भी पालते हैं तो इस प्रकार का जो कृषि होगा इसी को बोला जाएगा मिश्रित कृषि या फिर मिश्रित खेती। नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं क्या है कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत के प्रथम तीन सबसे बड़े राज्य कौन से हैं? तो एक उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और बिहार हो जाएगा। नोट करिए। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर चार क्या देखिए कि किन्हीं दो प्रमुख पेय पदार्थ के नाम लिखें। पेय पदार्थ माने पीने का पदार्थ, अब दारू नहीं लिख दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर पीने का कोई दो तो यहाँ पर पेय पदार्थ का नाम लिख देना, जैसे हमने लिख दिया जल और फलों का रस, ठीक है। आप और कुछ भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब यहाँ पर पीने का पदार्थ लिख दीजिएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर पांच यहाँ पर क्या देखिए कि धात्विक खनिज किसे कहते हैं। धात्विक खनिज माने क्या, जिससे हमें धातु मिलेगा वही हो गया धात्विक खनिज। ऐसे आप लोगों को लिखना है। जिन खनिजों से धातु प्राप्त होती है उन्हें धात्विक खनिज कहते हैं, जैसे लोअयस्क, बॉक्साइट इत्यादि। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या देख लीजिए कि अंतर्राष्ट्रीय प्रवास को परिभाषित करें। अंतर्राष्ट्रीय प्रवास माने क्या होता है कि जब कोई व्यक्ति एक देश एक देश के किसी शहर को छोड़कर दूसरे देश के किसी शहर में निवास करते हैं तो उसे अंतर्राष्ट्रीय प्रवास कहते हैं। जैसे कि मान के चलिए हम लोग भारत के किसी शहर में रह रहे हैं, हम लोग क्या करेंगे, भारत के इस शहर को छोड़कर कहीं मतलब दूसरे देश के किसी शहर में जाकर बस जाएंगे या फिर वहां पर रहना शुरू कर देंगे, तो इसी को बोला जाता है अंतर्राष्ट्रीय प्रवास। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सात क्या है देखिए। क्वेश्चन नंबर सात हमें यहाँ पर दिया गया है, देख सकते हैं क्या कि काली मिट्टी की विशेषता क्या है। तो काली मिट्टी का विशेषता क्या क्या है, तो काली मिट्टी में जल धारण करने की सर्वाधिक क्षमता होती है, ये एक बात हो गया। और काली मिट्टी बहुत जल्दी चिपचिपी हो जाती है तथा सूखने पर इसमें दरारें पड़ जाती है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देख लीजिए क्या है, लिंगानुपात। लिंगानुपात माने होता क्या है, तो किसी विशेष क्षेत्र में पुरुष एवं स्त्री की संख्या को लेना लिंगानुपात कहते हैं, कहते लिख दीजिए, ठीक, करते नहीं कहते कहते हैं। इसको नोट करिए फटाफट आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या है ऊर्जा संसाधन से आप क्या समझते हैं? ऊर्जा संसाधन मैंने क्या हो गया कि वैसे संसाधन जिससे हमें ऊर्जा मिलेगा वही हो गया ऊर्जा संसाधन। तो ऐसे संसाधन जिनका उपयोग ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए किया जाता है उसे ऊर्जा संसाधन ऊर्जा संसाधन कहते हैं, जैसे कोयला, पेट्रोलियम, ये सब के सब हो जाएगा, ठीक है। और चलिए आगे चलते हैं। और यहाँ पर ये वाला लिखने का कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, आ गया है गलती से, इसको मत लिखिए, यहाँ तक लिख दीजिए, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। ज़्यादा नौचो मत करिए, सिंपल सिंपल काम करिए। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दस देख लेते हैं क्या है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर दस हमारे पास क्या है। यहाँ पर प्रदूषण को परिभाषित कीजिए। प्रदूषण, ठीक है, यानी कि पॉल्यूशन जिसको हम लोग बोलेंगे। तो वायु, जल या भूमि के भौतिक, रासायनिक या फिर जैविक गुणों में होने वाले ऐसे अनचाहे परिवर्तनीय जो जीव समुदाय के लिए किसी न किसी रूप में हानिकारक सिद्ध होता है उसे ही प्रदूषण कहा जाता है। प्रदूषण माने समझ सकते हैं जो हमारा वायु, जल, भूमि ये सबको बर्बाद करने पे तुला हुआ है, जिससे हमें लाभ तो होगा नहीं, कंप्लीटली हानि मिलेगा, ठीक है, इसी को बोला जाएगा प्रदूषण। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि तिलहन फसल किसे कहते हैं। तिलहन फसल क्या है? तो तिलहन उन फसलों को कहते हैं जिनसे क्या है वनस्पति, यहाँ पर वनस्पति लिखिएगा, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, वनस्पति, ठीक है, ये हमारा वनस्पति हो गया, थोड़ा सा मिसप्रिंट है, सुधार लीजिएगा। वनस्पति तेल का उत्पादन होता है। तिलहन माने क्या हो गया, जिससे तेल मिलेगा, मतलब वैसा फसल जिससे तेल मिलेगा वही हो गया हमारा तिलहन फसल, जिसमें महत्वपूर्ण है तिल, तिल से भी तेल होता है, सरसों से भी, अरंडी, बिनोला, मूंगफली, सोयाबीन और सूरजमुखी। भारत में तिलहनों की उपज बढ़ाने के लिए पीत क्रांति को संकल्पना की गई। जो तिलहन जो फसल है इनका उत्पादन करने के लिए, इनका उपज बढ़ाने के लिए पीत क्रांति किया गया था। कोई दिक्कत नहीं है, बात समझ में आ रहा है। तिलहन माने क्या हो गया, मतलब वैसे फसल मतलब जिसका उत्पादन हम लोग तेल करने के लिए करते हैं, मतलब तेल निकालने के लिए करते हैं। तो तेल जैसे कि सरसों से, मूंगफली से, सोयाबीन से, सूरजमुखी से, ये सबसे होता है, इसलिए हमारे ये तिलहन फसल के उदाहरण है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। क्या देखिए कि ओजोन परत क्षय क्यों हो रहा है। तो ओजोन परत जो क्षय हो रहा है इसका जो मेन कारण है देखिए, एक है प्रदूषण और एक है हमारा सी एफ सी गैस यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो कि फ्रिज यानी कि रेफ्रिजरेटर से निकलता है, ठीक है, नोट करिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह देख लेते हैं। इंटरनेट, आप देखिए इंटरनेट आप लोग तो जानते होंगे अच्छे तरीके से। अब जो आप लोग मोबाइल में वीडियो देख रहे हैं किसके चलते चल रहा है, इंटरनेट के चलते ही चल रहा है। तो इंटरनेट सूचना तकनीक की सबसे आधुनिक प्रणाली है। इंटरनेट के माध्यम से लाखों व्यक्ति सूचनाओं, विचारों, ध्वनि, वीडियो आदि को कंप्यूटर के जरिए पूरी दुनिया में एक दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं। नोट कर लीजिएगा, सिंपल तरीके से मैंने लिख दिया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है कि नीरू मिरू, नीरू मिरू कार्यक्रम क्या है। ये जो नीरू मिरू कार्यक्रम है ये आंध्र प्रदेश में शुरू हुआ था। एक्चुअल में यहाँ पर इनका जो मेन रीजन था भूजल, यानी कि जो भूमि का जो जल है उनको संरक्षण करेंगे, उनका उनको अच्छे तरीके से बढ़ाएंगे, तो वही चीज़ के लिए किया गया है। और ये जो योजना है मतलब बहुत हद तक सक्सेस भी हुआ है। क्या कि आंध्र प्रदेश में नीरू मिरू कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसके अंतर्गत कृत्रिम ढंग से मतलब बनावटी ढंग से भूजल की भरपाई के लिए बड़ी संख्या में संरचनाएं बनाई जा रही है। यह योजना बहुत हद तक सफल रहा, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है कि परिवहन को परिभाषित करें। परिवहन माने क्या हो गया, जिससे मान लीजिए वस्तु है या फिर कोई यात्री है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए जो भी प्रक्रिया होगा, जो प्रोसेस होगा, इसी को बोला जाएगा परिवहन। मैंने लिखा है कि वस्तुओं तथा यात्रियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की प्रक्रिया को परिवहन कहते हैं। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है, देखिए कि जनसंख्या घनत्व को परिभाषित करें। जनसंख्या घनत्व माने होता क्या है, तो प्रति इकाई क्षेत्र पर निवास करने वाली व्यक्तियों की संख्या को जनसंख्या घनत्व कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या है, देख लीजिए कि बाढ़ क्या है। बाढ़ समझ सकते हैं जब हमारा हमारा जो नदियों का जो पानी होता है, जो डैम वगैरह होता है, जब क्या होता है बहुत ही अधिक मात्रा में जब उसमें पानी भर जाता है तो डैम टूट जाने से भी एक बाढ़ आता है। या फिर जब अधिक मात्रा में वर्षा होती है तो एक पूरा क्षेत्र जलमग्न हो जाता है, चारों तरफ जल ही जल आ जाता है, और जिसके कारण इसको हम लोग इसी को क्या बोलते हैं, बाढ़ बोलते हैं। तो वर्षा की ऋतु में वर्षा अधिक होने पर नदियों में जल की मात्रा अधिक हो जाती है, जिससे यह जो जल है, यह जल क्या होता है, तो यह जल आसपास के सभी स्थानों पर भर जाता है और पूरा स्थान जलमग्न हो जाता है। इसे ही बाढ़ कहा जाता है। लिख दीजिएगा कि इसे ही बाढ़ कहा जाता है। ठीक है, आगे चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए क्या है कि मानव प्रवास से आप क्या समझते हैं। ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर कर दिया है कि आप मानव प्रवास से आप क्या समझते हैं। ठीक है, समझते हैं, इसको आप लोग लिख लीजिएगा। क्वेश्चन क्या है देखिए, तो व्यक्तियों के एक स्थान से दूसरे स्थान में जाकर बसने की क्रिया को प्रवास यानी कि इसी को मानव प्रवास बोला जाता है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे चलिए, अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको अंतर्राष्ट्रीय प्रवास के बारे में बताया, वो भी मतलब अंतर्राष्ट्रीय माने क्या देश लेवल का होगा, और यहाँ पर नॉर्मल सा प्रवास था। खरीफ फसल क्या है, तो ऐसा फसल जो जून जुलाई में बोया जाता है और अक्टूबर के आसपास काट लिया जाता है, उसे ही हम लोग खरीफ फसल बोलते हैं। साक्षरता, साक्षरता माने क्या होता है कि अगर व्यक्ति पढ़ा लिखा है तो उसको साक्षर बोलेंगे, मतलब उसमें साक्षरता है। ठीक है, अब बात को ध्यान से सुनिएगा, अलग अलग देश में साक्षरता का फंडा अलग अलग है, लेकिन हमारे देश में क्या अगर कोई भी व्यक्ति अगर अपना हस्ताक्षर करना यानी कि अगर नाम लिखना सीख गया है तो मतलब वो साक्षर है। भारत का ये फंडा है, अलग अलग देश का अलग अलग फंडा है, मैंने लिख दिया है। देखिए, साक्षरता का अर्थ है साक्षर होना, अर्थात पढ़ने और लिखने की क्षमता में से संपन्न होना ही साक्षरता कहलाता है। अलग अलग देशों में, ठीक है, अलग अलग देशों में क्या है, देख लीजिए यहाँ पर मैंने लिखा है, ठीक है, देख लीजिए क्या है कि अलग अलग देशों में साक्षरता के लिए अलग अलग मानक है। भारत में राष्ट्रीय साक्षरता मिशन के अनुसार अगर कोई व्यक्ति अपना नाम लिखने और पढ़ने की योग्यता हासिल कर लेता है तो उसे क्या बोलेंगे, साक्षर माना जाता है। तो इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस देख लेते हैं। हम लोग हमारे पास कुल मिलाकर पैंतीस प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या है कि स्वर्णिम चतुर्भुज से आप क्या समझते हैं, तो क्या देखिए कि स्वर्णिम चतुर्भुज भारत का एक प्रसिद्ध राजमार्ग है जो कई औद्योगिक, सांस्कृतिक एवं कृषि संबंधी नगरों को जोड़ता है। ये योजना भारत की सबसे बड़ी तथा विश्व की पांचवी सबसे बड़ी राजमार्ग योजना है। दो हज़ार एक में भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा शुरू की गई थी। इसको नोट करिएगा, बहुत ही वीवीआई प्रश्न है, वीवीआई प्रश्न है। और देखिए ऑब्जेक्टिव का बात छोड़िए, सब्जेक्टिव में आप लोगों को क्या क्या चाहिए बताइए, हर एक चीज़ आप लोगों को दिया जाएगा, क्योंकि आप लोग इस प्रकार से कमेंट्स किए हैं, मेरा दिल में छू गया है आप लोगों का कमेंट्स, इसलिए सर आप लोगों के लिए मैं करने वाला हूँ, टेंशन मत लीजिए। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस यहाँ पर क्या देख लीजिए कि ध्वनि प्रदूषण से आपका क्या तात्पर्य है। तो ध्वनि प्रदूषण माने होता है कि देखिए इस प्रकार का साउंड आएगा जो हमारा कान सहन नहीं कर पाएगा, उसी को बोला जाएगा ध्वनि प्रदूषण। तो मैंने लिखा किसी वस्तु से उत्पन्न आवाज जब कान कानों की सहन सीमा से अधिक हो जाती है तो उसे ध्वनि प्रदूषण कहा जाता है। ध्वनि प्रदूषण की तीव्रता को डेसिबल इकाई में मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर तेईस क्या है कि राजमार्ग, राजमार्ग क्या होता है? देखिए जो भी हमारा सड़क होता है, अगर सड़क को जो हमारा राज्य या फिर जिला का जो मेन मेन जो होता है, मतलब एक्चुअल में राज्य से, राज्य की राजधानी से अगर जोड़ा जाता है तो उसी को बोला जाता है राजमार्ग। और इसमें एक्चुअल में होता क्या है, इसका जो रख रखाव होता है राज्य सरकार के द्वारा होता है। तो ये सड़कें राष्ट्रीय राजमार्गों से जुड़ी हुई है और जिला मुख्यालय और अन्य महत्वपूर्ण कस्बों के साथ राज्य की राजधानियों में शामिल हो जाती है। इन राजमार्गों के निर्माण और रख रखाव के लिए राज्य सरकारें जिम्मेदार है। आगे चले क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चौबीस क्या है देख लीजिए कि पेट्रो रसायन उद्योग क्या है, जिसको हम लोग पेट्रोकेमिकल उद्योग भी बोलेंगे, ठीक है। तो पेट्रो रसायन, पेट्रो रसायन विभिन्न रासायनिक यौगिकों से क्या करते हैं, मुख्य, ठीक है, मुख्य रूप से क्या करते हैं, हाइड्रोकार्बन प्राप्त होते हैं, इससे हाइड्रोकार्बन प्राप्त होता है। भूगर्भ से निकले खनिज तेल के परिशोधन के फलस्वरूप कई प्रकार के उत्पाद प्राप्त होते हैं। देखिए हमारे अंदर का जो यानी कि भूगर्भ होता है, यानी जो जमीन के अंदर से जो भी हमें खनिज तेल मिलता है, उनका जब हम लोग परिशोधन करते हैं तो इसके फलस्वरूप बहुत सारे उत्पाद प्राप्त होते हैं। उसी को कच्चा माल के रूप में प्रयोग करके कई प्रकार की वस्तुएं बनाई जा बना बनती है। इसे ही पेट्रोकेमिकल उद्योग कहते हैं। जैसे हमारे जो जमीन का जो अंदर से जो भी हम लोग यहाँ पर खनिज तेल जो भी निकालेंगे, जब उनका संशोधन करेंगे तो उससे बहुत प्रकार का चीज़ मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या होगा, उसी को हम लोग क्या करते हैं, कच्चे माल के रूप में प्रयोग करते हैं। और इससे क्या होता है, बहुत सारी वस्तुएं बनाई जाती है और इसे ही क्या बोला जाता है, पेट्रोकेमिकल उद्योग बोला जाता है। उदाहरण के तौर पर देखिए कि प्लास्टिक उद्योग ये हमारे पेट्रो केमिकल उद्योग में हो जाएगा, सिंथेटिक वस्त्र उद्योग, उर्वरक आदि पेट्रोकेमिकल उद्योग के उदाहरण है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या देखिए कि मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है, तो मुंबई हाई यहाँ मिलने वाले खनिज तेल यानी कि पेट्रोलियम उत्पादन के कारण प्रसिद्ध है। यह एक बहुत बड़ा खनिज तेल क्षेत्र है जो मुंबई के आसपास एक उथले समुद्र के तल पर पाया जाता है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या है, झूम कृषि क्या होगा, देखिए यहाँ पर जंगल को साफ किया जाएगा पहले, फिर वहाँ पर खेती किया जाएगा। और ये बहुत पुराने टाइम से चला हुआ आ रहा है। तो झूम कृषि एक प्रकार के आदिम कृषि है, बहुत पुराने समय से चला आ रहा है, जिसमें जंगलों को साफ सफाई करके कृषि की जाती है। झूम कृषि को स्थानांतरण कृषि के नाम से भी जाना जाता है, नोट कर लीजिएगा, स्थानांतरण कृषि आए या फिर झूम कृषि आए। प्रवास शब्द से आपका क्या तात्पर्य है? प्रवास माने होता है कि व्यक्तियों के एक स्थान से दूसरे स्थान में जाकर बसने की प्रक्रिया को ही क्या बोला जाता है, प्रवास बोला जाता है। जनसंख्या वृद्धि माने क्या होता है, जब जो यहाँ पर लोगों का जो संख्या होगा जब बढ़ जाएगा तो उसी को जनसंख्या वृद्धि बोलेंगे। जनसंख्या वृद्धि किसी भी क्षेत्र में लोगों की संख्या बढ़ने को कहा जाता है। पूरे दुनिया में मनुष्य की जनसंख्या हर साल लगभग 8.3 करोड़ बढ़ रहा है, यानी कि 1.1 प्रतिशत की दर से बढ़ती जा रही है। क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या देख लीजिए कि जनसंख्या घनत्व से आप क्या समझते हैं, तो प्रति इकाई क्षेत्र पर निवास करने वाले व्यक्तियों की संख्या को जनसंख्या घनत्व कहा जाता है। आप लोग इसको ऐसे बोलिए या फिर आप लोग इसको ऐसे बोल सकते हैं। देखिए यहाँ पर इसका जो डेफिनेशन है आप लोग इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, क्या है कि किसी क्षेत्र में कुल आबादी यानी जो टोटल पॉपुलेशन होगा और कुल क्षेत्रफल और यहाँ पर जितना एरिया होगा के अनुपात को भी हम लोग जनसंख्या घनत्व बोलते हैं। आप लोग इसको ऐसे लिखिए या फिर ऐसे लिखिए, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग जैसे मन तैसे लिख सकते हैं। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तीस क्या देख लीजिए कि जनसंख्या प्रवास से आपका क्या तात्पर्य था। अभी मैंने आपको बताया, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए कि व्यक्तियों के एक स्थान से दूसरे स्थान में जाकर बसने की प्रक्रिया को ही प्रवास कहते हैं। फिर हरित क्रांति क्या देख लीजिए, हरित क्रांति माने क्या हो गया, बात को ध्यान से सुनिएगा। देखिए हरित क्रांति दो शब्द से मिलकर बना है, एक बना है हरित और एक बना है क्रांति। देखिए हरित माने होता है हरा, हरा माने हो जाएगा कृषि और क्रांति माने हो जाएगा परिवर्तन। तो कृषि में जो परिवर्तन होगा इसी को बोला जाएगा हरित क्रांति। तो मैंने लिख दिया देखिए कि हरित क्रांति दो शब्दों से बना है, पहला शब्द हरित और दूसरा शब्द क्रांति है। इसमें हरित का जो अर्थ है, हरित माने हो जाएगा हरा और क्रांति माने हो जाएगा परिवर्तन। तो हरित का अर्थ हरा से है जो कृषि को दर्शाता है और क्रांति का अर्थ परिवर्तन से है, और कृषि क्षेत्र में होने वाले परिवर्तन को ही हरित क्रांति कहा जाता है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस क्या देख लीजिए कि जल प्रदूषण से होने वाले किन्हीं दो बीमारियों के नाम लिखे। मैंने बहुत सारा लिख दिया, आप लोगों को एग्जाम में दो ही लिखिएगा, डायरिया, कब्ज, लीवर में संक्रमण, पीलिया यानी कि जॉन्डिस हम लोग जिसको बोलते हैं, तो ये सब चीज होता है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस यहाँ पर क्या दिया गया देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर तैंतीस हमें यहाँ पर दिया गया क्या है कि जल संभर प्रबंधन के कोई दो उद्देश्य लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पर इसका क्या क्या उद्देश्य है इसको देख लीजिएगा। जल संभर, ठीक है, जल संभर को जल भारण भी बोला जाता है। तो देख लीजिए यहाँ पर मैंने इधर थोड़ा सा आ गया है, इसको देख लीजिए क्या है कि उसका उत्तर जो लिखिएगा कि जल भारण बोलिए या फिर जल संभर बोलिए या फिर जल, मतलब जल संभर को इंग्लिश में बोला जाएगा वाटर शेड, ठीक है। तो इसका प्रबंधन का जो उद्देश्य है क्या क्या है देख लीजिए, यहाँ पर मैंने लिख दिया है। तो इसका जो उद्देश्य है क्या क्या, पहला नंबर में है कि वाटर शेड प्रबंधन द्वारा प्राकृतिक संसाधनों जैसे भूमि, जल और कृषि संपदा का संरक्षण और विकास किया जाता है। इसमें क्या होगा कि जो भूमि है, जल है, जो कृषि है, ये सबका संरक्षण भी होगा और साथ ही साथ इसका विकास भी होगा। वाटर शेड प्रबंधन द्वारा भूमि पर बहने वाली वर्षा जल का पुनर्भरण का कार्य किया जा सकता है, मतलब इसको मतलब संरक्षण करके इसका मतलब बाद में फिर से इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। क्वेश्चन चौंतीस के धात्विक खनिज के दो उदाहरण दें, तो पता बात धात्विक खनिज माने हो गया कि मतलब वैसे खनिज, ठीक है, जिससे हमें धातु प्राप्त होगा उसे धात्विक हम यहाँ पर खनिज बोलेंगे। एग्जाम्पल हो गया लोहा अयस्क हो गया, बॉक्साइट हो गया, नोट कर लीजिएगा। आगे चलिए, आगे चलते क्वेश्चन नंबर पैंतीस जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्या कि आधारभूत उद्योग क्या है, ठीक है। आधारभूत उद्योग मैंने होता है कि जो किसी दूसरे उद्योग का आधार होता है, यानी बहुत सारे ऐसे उद्योग होते हैं जो दूसरे उद्योग पर डिपेंड होते हैं, निर्भर रहते हैं, उसी को आधारभूत उद्योग बोला जाएगा। जिन उद्योगों पर सभी उद्योग निर्भर होते हैं उन्हें आधारभूत उद्योग कहा जाता है, जैसे लोहा इस्पात उद्योग, तांबा प्रगलन उद्योग इत्यादि। तो यहाँ पर मैं टोटल आपको पैंतीस क्वेश्चन बताया जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के एग्जाम के लिए। अगर आपको सब्जेक्टिव में कुछ चाहिए तो आप लोग बताइए, सब्जेक्टिव में जरूर पढ़ाऊंगा, ऑब्जेक्टिव में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, सब्जेक्टिव में किसी प्रकार कोई कंफ्यूजन नहीं, आप लोग बोलिए, मैं हर एक चीज़ को पढ़ा दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।